तो ये था, ये है प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, ठीक है। तो इसकी क्लासिफिकेशन में हमने देखा phylum Protozoa, sub phylum Sporozoa, class कौन सा था, टीलोस्पोरिया, ठीक है ना, कौन सा था, टीलियोस्पोरिया, ठीक। सो नाउ, uh, जब, uh, ऑर्डर की बात करते हैं तो कौन सा है, यूकॉक्सीडिया, ठीक। और जीनस कौन सा है, प्लाज्मोडियम एंड स्पीशीज़ किसकी हम बात कर रहे हैं, that is vivax, ठीक है ना। तो इसके फीचर्स की हम बात करते हैं। सो प्लाज्मोडियम जो है, uh, it's an intracellular blood parasite of man and other vertebrates, ठीक है ना। ये क्या है, it's an intracellular, intracellular blood parasite, ठीक है ना, ब्लड पैरासाइट है, ठीक है ना, मैन का। और बाकी और वर्टिब्रेट्स में ये देखने को मिलते हैं, that is lizard में या जैसे बर्ड्स में और मैमल्स में, ठीक है ना। तो ये क्या है, it's a protozoan parasite of man. और ये कौन सा डिजीज़ कॉज करवाते हैं, that is malaria, ठीक। सो ये प्लाज्मोडियम की अगर हम बात करते हैं तो इसकी जो लाइफ हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, the life history, आप मेनली हमें इसमें क्या देखना है, लाइफ हिस्ट्री देखने हैं। तो, अ, ये जो, अ, लाइफ साइकिल ऑफ प्लाज्मोडियम है ये कितने, अ, कंप्लीट हो जाता है, that is in two host में, ठीक है ना। इसकी जो लाइफ साइकिल है वो डाइजेनेटिक है, that is वो कंप्लीट हो जाता है दो होस्ट में, ठीक। That is कौन सा है वो दो होस्ट, एक है मैन, दूसरा कौन सा है, फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटो, ठीक। तो अगर इसकी लाइफ साइकिल की बात करते हैं तो उसमें दो फेजेस होते हैं, ठीक है, that is asexual phase and sexual phase, ठीक। एसेक्सुअल फेज जो होता है वो मैन में होता है और जो सेक्सुअल फेज होता है वो किस में होता है, एनोफिलिस मॉस्किटो में। एसेक्सुअल फेज उसको हम क्या बोलते हैं, शाइजोगोनी, ठीक है ना। और, अ, सेक्सुअल फेज में तीन स्टेजेस होता है, that is first is gametogony जिसमें गैमीट फॉर्मेशन होता है, सिंगेमी जिसमें फर्टिलाइजेशन होता है, एंड स्पोरोगोनी जिसमें स्पोर फॉर्म हो जाते हैं, ठीक है ना। तो, अ, अ, थर्ड पॉइंट आप देखें, when an infected female Anopheles mosquito bites a man, sporozoites are introduced in the blood from where they reach in the liver cells and through, through blood streams and multiply to form merozoites. अब हम बात करते हैं एसेक्सुअल फेज, अ, जो किस में होता है, मैन में, ठीक है ना। तो सबसे पहले जो मॉस्किटो जब किसी, अ, आदमी को बाइट करता है तो बाइट, बाइट करने के टाइम पे ये जो एनोफिलिस मॉस्किटो होता है जिसमें क्या होते हैं, जो ये प्लाज्मोडियम होते हैं वो किस फॉर्म में है, स्पोरोजोइट्स के फॉर्म में है, वो इंट्रोड्यूस हो जाते हैं किस में, ब्लड में, किस में, ब्लड में, ठीक। फिर वहाँ से ब्लड से ये जो स्पोरोजोइट्स है वो माइग्रेट कर जाते हैं कहाँ, लीवर सेल्स में चले जाते हैं, ठीक है ना, जहाँ पे वो मल्टीप्लाई हो जाके होके क्या बनता है, मेरोजोइट्स बनते हैं, ठीक। तो मैं आपको ये दिखाता हूँ इमेज में, ऐसे आपको एग्जैक्ट समझ में नहीं आएगा। तो ये देखें, ये जो ऊपर वाला स्टे जो आप इमेज देख रहे हो, ये वाला, ये जो है, ये किसमें है? ये एनाफिलस मॉस्किटो की केस में। अब हम स्टार्ट कर, हम देख रहे हैं किसमें? ह्यूमंस में या मैन में देख रहे हैं इसका एसेक्सुअल फ़ेज़ कैसे हो जाता है, ठीक है। तो आप ऊपर देखिए स्पोरोजोइट्स इन सेलिवरी ग्लैंड्स, ये मॉस्किटो में ये कौन से हैं? स्पोरोजोइट्स प्रेजेंट है, ठीक है ना। जब किसी मॉस्किटो ने किसी इंसान को बाइट किया तो ये स्पोरोजोइट कहाँ पे एंटर कर, जब ये बाइट करेंगे तो ये एंटर कर जाता है किसमें? ब्लड में, ठीक है ना। ब्लड में ये एंटर कर जाता है स्पोरोजोइट्स। जब ये स्पोरोजोइट्स, ये स्पिंडल शेप, ठीक है ना, स्पिंडल शेप जो स्पोरोजोइट्स है ये एंटर कर रहा है किसमें? ये एंटर कर रहा है किसमें? ब्लड में, ठीक है ना। जब एक बार ये एंटर किया उसके बाद ब्लड से ये माइग्रेट हो जाते हैं। आप यहाँ देखें ये माइग्रेट हो रहा है किसकी तरफ? लिवर सेल में ये माइग्रेट हो रहा है। ये जो है पिंक कलर के आप जो सेल्स देख रहे हो ये कौन से हैं? लीवर सेल्स है। ये कहाँ पे माइग्रेट हुआ? लीवर सेल्स में। जब लीवर सेल्स में ये चले गए, ठीक है ना, तो लीवर सेल्स में जब एक बार पहुँच गया, ठीक, तो ये स्पोरोजोइट्स क्या करते हैं यहाँ पे, दी स्पोरोजोइट्स वहाँ पे क्या होते हैं, वहाँ पे ये मल्टीप्लाई डिवाइड करना शुरू कर जाते हैं। सबसे पहले डिवाइड होने से पहले क्या हो जाते हैं, आप यहाँ ऊपर देखें, ये ये यहाँ पे, ठीक है ना, ये इमेज देखें, ये अपना हमारा क्या है, स्पोरोजोइट। ये ब्लड से माइग्रेट होकर लीवर सेल में आ गया, ठीक। लीवर सेल में जब ये आ जाता है फिर ये साइज़ में ग्रो करना शुरू कर जाता है, ग्रो करते हैं। फिर उसके बाद इसका जो साइज़ होता है वो एक तो राउंडेड शेप का बन जाता है। आप यहाँ देखिए, ठीक, ये वाला, हाँ, राउंडेड शेप और साइज़ में ये बड़ा हो जाता है। तो उस उस टाइम हम इस सेल को क्या बोलते हैं, शाइजोन बोलते हैं, ठीक है ना। इस पैरासाइट को हम क्या बोलते हैं, इस फॉर्म को हम शाइजोन बोलते हैं, ठीक। और शाइजोन जब ये राउंडेड शाइजोन बना तो it undergoes multiple division. फिर ये क्या हो रहा है, इसका मल्टीपल डिवीजन होना या मल्टीपल फिशन होते हैं या डिवीजन हो जाता है, कौन सा, मल्टीपल फिशन, जिससे बहुत सारे मेरोजॉइड्स फॉर्म होते हैं। अब ये शाइजोन से क्या बना, मेरोजॉइड्स बन जाते हैं, ठीक है ना। तो इस मल्टीपल फिजन को जिससे डिवाइड हुआ उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, शाइजोगोनी बोलते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे लिखा है शाइजोगोनी लीवर सेल्स। तो ये मेरोजॉइड्स बना, तो ये मेरोजॉइड्स क्या करते हैं, ये जो लीवर के साइनोसॉइड्स होते हैं या वेनस पैसेज होते हैं वहाँ पे एंटर कर जाते हैं, ठीक है ना, वहाँ पे मूव कर जाते हैं, ठीक। तो इस इन मेरोजॉइड्स को हमने क्या नाम दिया है, क्रिप्टोजॉइड्स। क्या बोलते हैं इनको, क्रिप्टोजॉइड्स बोलते हैं। ये हुआ, ये यहाँ तक था एक फेज किसका, लीवर सेल में। लीवर सेल में दो दो फ़ेज़ होता है, दो डिवीज़न होता है, ठीक है ना। ये था फ़र्स्ट फ़ेज़। अब सेकंड फ़ेज़ क्या हो जाता है, जब ये क्रिप्टोजॉइड्स फॉर्म हुआ, यहाँ पे आप देख सकते हो जो सर्कुलर किया हुआ है, ठीक है ना, ये क्रिप्टोजॉइड्स फर्दर डेवलप करके क्या बन जाता है, राउंडेड शाइजोन। फिर से ये क्या बना, राउंडेड शाइजोन, यहाँ आप देख सकते हैं नीचे, ठीक, शाइजोन बना। फिर उसके बाद शाइजोन का फिर से क्या हो जाता है, डिवीजन हो जाता है। डिवीजन होने से क्या बन जाता है, मेरोजॉइड्स, फिर से ओवल शेप मेरोजॉइड्स बनते हैं, जिसको हम क्या नाम देते हैं, मेटा क्रिप्टोजॉइड्स बोलते हैं, ठीक है ना। ये मेटा क्रिप्टोजॉइड्स मेनली क्या होता है, दो किस्म के होता है, एक होता है माइक्रो, दूसरा मैक्रो मेटा क्रिप्टोजॉइड्स होते हैं, ठीक है ना। तो फिर उसके बाद ये एंटर कर जाता है, जो मेटाक्रिप्टोजॉइड्स बने वो कहाँ पे एंटर कर रहा है, वहाँ से ये आरबीसी में एंटर कर जाता है इन ब्लड स्ट्रीम, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक फेज़ और शुरू होगा, किसमें, आपके आरबीसी या ब्लड में, ठीक है ना। तो पहले मैं आपको फिर से वो डिस्क्रिप्शन थोड़ा फिर दिखाता हूँ। तो आफ्टर यहाँ पे देखिए, आफ्टर फिर शाइजो शाइजोगोनिक साइकिल्स इन लीवर में जैसे बहुत सारे डिवीजन हुए, ठीक है ना, शाइजोगोनिक साइकिल्स लीवर में हुए। फिर उसके बाद मेरोजोइट्स क्या करते हैं, enter the blood corpuscles and feed on the contents of RBC पे या क्या करते हैं, फीड करना शुरू करते हैं, ठीक है ना। तो फिर उसके बाद after two to eight schizogonic changes in the blood stream merozoites assume different shapes known as gametocytes. और इसी ब्लड स्ट्रीम में ही ये बहुत सारे शाइजोगोनिक चेंजेस दिखाते हैं और ये डिफरेंट शेप शेप एज्यूम कर लेते हैं और उसको हम क्या बोलते हैं, गैमेटोसाइट्स, गैमेटोसाइट्स। और ये गैमेटोसाइट्स इसी में ही बनते हैं, ठीक है ना। तो ठीक, यहाँ पे देखें, हाँ यहाँ पे ये जो क्या था हमारा मेटाक्रिप्टोसाइट्स, अब ये कहाँ पे एंटर कर रहा है, आरबीसी में एंटर किया, ठीक है ना। जब ये आरबीसी में एंटर किया तो ये फीड किस पे करता है, आरबीसी पे फीड करना शुरू करते हैं, ठीक है ना। और फीडिंग करके इसका जो शेप होता है ये फिर से क्या बन रहा है, रिंग शेप बन रहा है, ठीक है ना। और इस फॉर्म को हम क्या बोलते हैं, ट्रोफोजॉइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ट्रोफोजॉइड, ठीक है ना। ये ट्रोफोजॉइड जब बना तो उस टाइम पे वैक्यूल डेवलपमेंट भी इसमें हो जाता है, ठीक। और ये उस स्टेज को हम क्या बोलते हैं, सिग्नेट रिंग स्टेज, ठीक। तो signet ring stage further develop होके क्या बनता है, एम्यूबाइट स्टेज। यहाँ पे आप देखिए एम्यूबाइट स्टेज, एम्यूबाइट स्टेज हुआ, फिर फर्दर ग्रो करता है और डेवलप करके क्या बन जाता है, एक और स्टेज जिसे हम क्या बोलते हैं, शाइजोन स्टेज बोलते हैं। ये हुआ आपका शाइजोन स्टेज जो मिडल में है, ठीक है ना।
तो ये शाइजोन स्टेज जो होता है वो क्या होता है, जब ये उसमें क्या, इसमें जो ट्रोफोजॉइट है हमारा, जो येलो कलर का है कि ये जो पिंक कलर है वो आरबीसी है, ठीक है ना, और जो येलो कलर है वो आपका क्या है, ये शाइज, ये आपका ट्रोफोजॉइट है, ठीक है ना। जब ये फुली डेवलप हो जाता है तो इसकी वजह से आरबीसी का साइज़ भी हमारे, हमें क्या, हमें क्या दिखता है, बड़ा दिखता है, ठीक है ना। और इस शाइजोन में क्या है, कुछ येलो पिगमेंट भी होते, आप देख सकते हो कुछ येलो पिगमेंट है, ये क्या है, हेमोजोइन है, ठीक है ना। ये डिराइव होता है, ये ट्रोफोजाइट जो है वो क्या करता है, जो हमारे ब्लड में हीमोग्लोबिन है वहाँ उसमें जो आयरन है वहाँ से ये येलो पिगमेंट को क्या करता है, एक्वायर करते हैं, ठीक है ना। और साथ साथ में क्या, आ, जो आरबीसी है वो क्या करता है, आ, जो स्कफनस ग्रैन्यूल्स है वो भी एक्वायर कर लेते हैं, ठीक है ना। जब ये शाइजोन स्टेज यहाँ पे आ गया तो फर्दर इस ये क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई होना शुरू करते हैं, ठीक है ना। मल्टीप्लाई होने के बाद ये फिर से यहाँ पे क्या बनता है, मेरोजॉइड्स फॉर्म होते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब मल्टीपल डिवीजन होने के बाद मेरोजॉइड्स बनते हैं। फाइनली जो ये मेरोजॉइड्स बने तो ये क्या करता है, मेरोजॉइड जब फॉर्म हो जाता है तो ये आरबीसी टोटली फिल्ड रहता है किन से, इन मेरोजॉइड से, ठीक है ना। जब ये बहुत सारे मेरोजॉइड्स फॉर्म होते हैं तो उसमें कुछ आरबीसीज होते हैं वो बिल्कुल वीक हो चुका होता है और वो जो आरबीसीज या एरिथ्रोसाइट्स हैं वो क्या हो जाता है, जो वीक होता है वो बर्स्ट हो जाता है और वहाँ से ये जो मेरस मेरोजॉइड जो फॉर्म हुआ है वहाँ पे वो क्या हो जाता है, वो लिबरेट, वो वहाँ से निकल जाते हैं इनटू the plasma और वो प्लाज्मा में एंटर कर जाते हैं, ठीक है ना। वहाँ से फिर वहाँ पे वो प्लाज्मा में रहता है ताकि वो जब कोई नया आरबीसी वहाँ पे फॉर्म हो तो उसमें एंटर हो जाए, ठीक है ना। तो ये था शाइजोगोनी इन आरबीसी, ठीक, आरबीसी में। और ये टोटल जो साइकिल है ये किस में हो रहा है, मैन में हो रहा है, ठीक है ना। तो जो ये मेरोजॉइड्स यहाँ पे फॉर्म हुआ है, ठीक है ना, तो मेरोजॉइड्स ये कहाँ पे रहेंगे, आरबीसी में रहेंगे, ठीक है ना। तो एक बार ये मेरोजॉइड्स यहाँ पे फॉर्म हुआ, फिर क्या हो जाता है, ये मेरोजॉइड्स, ठीक है ना। अब यहाँ पे आ रहा है, अब आ, ये था हमारा एसेक्सुअल फेज, ठीक है ना। अब सेक्सुअल फेज किस में होगा, ये होगा मॉस्किटो में, ठीक है ना। तो उसके लिए जो मेरोजॉइड्स है, एक मिनट, आप ये यहाँ पे फिर से एक बार डिस्क्रिप्शन पे आते हैं। फिर उसके बाद टू टू आफ्टर हमने देखा कि इसमें क्या होता है, after two to eight schizon schizogonic changes in the blood stream, merozoite ने क्या एज्यूम किया, एक डिफरेंट शेप एज्यूम करते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं, गैमेटोसाइट बोलते हैं। और गैमेटोसाइट जो होता है वो ब्लड में डेवलप नहीं होता और वो क्या करते हैं, they wait for the female mosquito to suck them with the blood, ठीक है ना।
यहाँ पे क्या हुआ था, मेरोजाइट्स फॉर्म हुए, ठीक। जो मेरोजाइट्स फॉर्म हुआ, अभी इनका क्या होता है, ठीक है ना। अब हमें क्या चाहिए, गेमिटोसाइट्स बनने चाहिए ताकि वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दिखाया जाए, ठीक है ना। जो ये मेरोजोइट्स बने, ठीक है ना, जो लिबरेट हुए प्लाज्मा में, तो वो स्लोली ग्रो करना शुरू कर जाता है, ठीक है ना। कुछ उसमें से क्या प्रोड्यूस करता है, हेमोजोइन प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है ना। और आ, ठीक है ना, आ, तो जो फिर उसके बाद आ, ये उनकी कुछ कैरेक्टर्स है, ठीक है ना। आ, या कुछ में क्या होता है प्रोड्यूसिंग, कुछ क्या प्रोड्यूस करते हैं, हेमोजोइन जो येलो पिगमेंट है वो भी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है ना। सो अब जब ये मेरोजोइट्स बने तो इसमें से कुछ जो मेरोजोइट्स होता है वो क्या होता है, वो ग्रो करता है और वो ट्रांसफॉर्म, यही मेरोजोइट ट्रांसफॉर्म हो जाता है किसमें, गेमिटोसाइट्स में, ठीक है ना। यहाँ पे आप देखें, और ये गेमिटोसाइट, ये जो फर्स्ट सेल है यहाँ पे आप ये देखें किसमें, ये जो मेरोजोइट है वो ग्रो करता है जो हम वहाँ पे फॉर्म हुआ था, और वो ट्रांसफॉर्म किसमें हो जाता है, गेमिटोसाइट्स में। अब ये कैसे फॉर्म हो जाता है, अभी तक ये कंडीशन का एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है ना। जो गेमिटोसाइट्स होता है वो दो किस्म के होता है, एक मेगा है, मेगा गेमिटोसाइट, दूसरा क्या है, माइक्रो। अब ये गेमिटोसाइट्स जहाँ पे किस में है, ये अभी तक किसके, ह्यूमन आरबीसी में है, ठीक है ना, ह्यूमन ब्लड में। अब ये है कि गेमिटोसाइट जो होता है वो कहाँ, ब्लड में ही रहते हैं, ठीक है ना। लेकिन ये gametocytes they are unable to develop, किसमें, अब ये ब्लड में डेवलप नहीं होता है, ठीक है ना। अब इसलिए क्या होना चाहिए कि ये इम्पॉर्टेंट है कि दैट इनको किसकी बॉडी में ट्रांसफ़र हो जाए, ये मॉस्किटो में ट्रांसफ़र हो जाए। अगर मॉस्किटो ने बाइट किया तो इस स्टेज पे ये ट्रांसफ़र हो जाएँगे किसमें, एनोफिलस मॉस्किटो में। अगर ये ट्रांसफ़र नहीं होता है और इसी में रहते हैं तो क्या हो जाता है, ये डीजनरेट हो जाता है ह्यूमन में और मर जाते हैं। लेकिन उस टाइम पे जब मॉस्किटो ने बाइट किया तो उस टाइम पे क्या होगा, ये जो गेमिटोसाइट्स है, ठीक है ना, माइक्रो और मेगा, ये क्या हो जाता है, ये ट्रांसफ़र हो जाएँगे किसमें, मॉस्किटो में ट्रांसफ़र हो जाएँगे। यहाँ से आप देखें जब बाइट होंगे तो ये ऊपर की तरफ जा रहे हैं, कहाँ पे, मॉस्किटो में, ठीक। अब हम देखते हैं कि मॉस्किटो में जो सेक्सुअल फेस है वो कैसे होते हैं, ठीक है ना। When gametocytes are sucked in by the female Anopheles with the blood of the man, they undergo sporogony for further development, ठीक। तो मॉस्किटो में क्या होता है, मैं आपको थोड़ा सा ये डिटेल में बोलता हूँ, ठीक है ना। जो माइक्रो, जो माइक्रो और मेगा गेमिटोसाइट था यहाँ पे जो बने हैं, ठीक, यहाँ पे जब मॉस्किटो ने एक बार क्या किया, ब्लड सक किया किसी ह्यूमन का, तो ये जो माइक्रो और मेगा गेमिटोसाइट है ये एंटर किया किसमें, मॉस्किटो के स्टोमक में, ठीक है ना, अलॉन्ग विद द ब्लड ये मॉस्किटो के स्टोमक में पहुंच गया, ठीक। तो ये माइक्रो जो गेमिटोसाइट हैं स्टोमक में, ये क्या हो जाता है, ये डेवलप हो जाता है, ये धीरे धीरे इसकी ग्रोथ होती ग्रोथ होती है और जो न्यूक्लियस है वो वो न्यूक्लियस की फर्दर क्या हो जाता है, डिवीज़न हो जाता है, ठीक। और ये क्या इनका एक्सफ्लेजिलेशन हो रहा है यहाँ पे, ये क्या हो रहा है, एक्सफ्लेजिलेशन मतलब फ्लेजिला स्ट्रक्चर्स इनमें फॉर्म हो रहा है, ठीक है ना। और इसकी साइटोप्लाज्म वो क्या करता है, इन न्यूक्लियस को पुश करता है टुवर्ड्स ईच जो फिंगर लिंग्स यहाँ पे एक्सफ्लेजिलेशन हुआ है उसमें पुश करके ये जो न्यूक्लियस है वो बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, ठीक है ना। अब ये माइक्रो जो गैमेटोसाइट्स हैं वो क्या होता है, मोटाइल होते हैं, ठीक है ना। और जो मेगा है वो क्या हो जाता है, वो मेगा जो है वो नॉन मोटाइल होता है, ठीक है ना। और अब मेगा की बात करते हैं, मेगा गैमेटोसाइट ये अब क्या है, नॉन मोटाइल है, तो ये क्या एक कोन ऑफ रिसेप्शन जो है वो डेवलप करते हैं, किसके लिए, ताकि ये माइक्रो गैमेटोसाइट को क्या करें, रिसीव करें, ठीक है ना। ये माइक्रो गैमेटोसाइट यहाँ से आया और आ, आ, किसके थ्रू, कोन ऑफ रिसेप्शन के थ्रू ये बाइंड हो जाएँगे और फर्टिलाइजेशन हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ पे माइक्रो और मेगा गैमेटोसाइट का क्या हो रहा है, फर्टिलाइजेशन। आफ्टर फर्टिलाइजेशन क्या जाइगोट फॉर्म होना शुरू होता है, ठीक। जब ये जाइगोट फॉर्म हुआ उसे हम क्या बोलते हैं, ऊकाइनीड बोलते हैं, ठीक। तो ये जाइगोट क्या करता है, बोर कर जाते हैं अपने जो स्टोमक के वॉल को क्या करता है, बोरिंग करके ये जो पेरिफेरल लेयर है वहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है ना। तो इस जाइगोट का क्या हो जाता है यहाँ पे, यहाँ पे ये जाइगोट की वॉल जो है सिस्ट वॉल फॉर्मेशन होना शुरू हो जाता है, ठीक है ना। और उस टाइम है इस ऊकाइनीड को जब वहाँ पे सिस्ट वॉल फॉर्म हो जाता है स्टोमक में, तो उसको हम उस टाइम क्या बोलते हैं, ऊसिस्ट बोलते हैं, ठीक है ना। तो उसके बाद ऊसिस्ट फॉर्म होने के बाद तो जो ये न्यूक्लिय क्या है, जो उस साइड है वहाँ पे न्यूक्लियस की फर्दर डिवीजन हो जाते हैं और मल्टीपल डिवीजन होने के बाद बहुत सारे न्यूक्लियाई उसमें फॉर्म होते हैं। तो ये उस साइड जब मल्टीपल डिवीजन होने के बाद जो साइटोप्लाज्मिक मासेस भी वहाँ पे साइटोप्लाज्म भी क्या हो जाते हैं, फॉर्म होना शुरू हो जाता है। और ये साइटोप्लाज्म साइटोप्लाज्म मास फॉर्म होने के बाद जो इसमें क्रोमा क्रोमेटिन ग्रेन्यूल्स है वो अपने आप को किस में अरेंज कर रहा है, towards the periphery of the oocyst. आप अरेंज अपने आप को जो क्रोमेटिन फाइबर्स है वो उस आ, किसकी पेरिफेरी की तरफ अरेंज करते हैं और जो साइटोप्लाज्म है वो वहाँ पे ये स्पोरो स्पोरोजोइड्स फॉर्म कर जाते हैं इन क्रोमेटिन फाइबर्स पे। तो तो इस इस स्टेज को हम क्या बोलते हैं? स्पोरोब्लास्ट बोलते हैं। और फाइनली ये जो ऊसाइट है वो बर्स्ट हो जाता है और यहाँ इसमें जो स्पोरोजोइट्स बने हैं, ठीक है ना, तो वो क्या हो जाता है? लिबरेट हो जाता है, वहाँ से निकल जाता है और सेलेवरी ग्लैंड में ये स्टोर रहता है, ताकि जब वो अगला बाइट करे तो उस टाइम पे ये स्पोरोजोइट्स को कहाँ पे इंजेक्ट करे? इन ह्यूमंस में, ठीक है ना। तो इसी तरह ये साइकिल कंटिन्यू होता रहेगा। Now the next organism that is Ancylostoma, ठीक है ना। एनसाइक्लोस्टोमा अगर इसकी फाइलम की बात करते हैं तो ये कौन सा है? एस्केलमिन्स, जिसमें क्या होता है, ये फीचर्स सीडो सिलोमेट होता है। बॉडी जो है वो अनसेगमेंटेड या सुपरफिशियली सेगमेंटेड होता है, ठीक है ना। और डाइजेस्टिव ट्यूब की अगर बात करते हैं या स्ट्रेट हो सकता है और कवर्ड हो सकते हैं। Now class की अगर बात करते हैं कौन सा है? नेमेटोड्स, ठीक है ना, जिसमें बॉडी अनसेगमेंटेड, सीलिया जो है वो मेनली एब्सेंट होता है और एलिमेंट्री कनाल जो है वो स्ट्रेट होते हैं। ऑर्डर कौन सा है? स्ट्रोंगिलोइडिया, ठीक है ना। स्ट्रोंगिलोइडिया में क्या होता है, जो it act as है, उसमें अगर फीचर को देखें तो ये क्या होता है, पैरासाइट होता है। और कहाँ पे हमें मिलते हैं? Mainly in the digestive tract में। और माउथ को अगर हम देखें, इट में भी विदाउट लिप्स और फायरिंग्स में बल्ब्स नहीं होंगे, ठीक है ना। फीमेल्स विद ओविजेक्टर्स होगा और मेल्स विद the copulatory bursa होगा, ठीक है ना। और जीनस कौन सा है? एनसाइक्लोस्टोमा। स्पीशीज़ की अगर बात करें that is ड्यूओडिनेल। ना अब इसके अगर कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स की बात करते हैं, एनसाइक्लोस्टोमा ड्यूओडिनेल जो है ना, इसको कॉमनली हम क्या बोलते हैं, that is hookworm बोलते हैं, ठीक। ये आप इसकी इमेज देखें, ये इमेज है। तो हुकवॉर्म, इसे हम कॉमन नेम है इसका, it's a mature worm. ये क्या है, इसकी शेप that is cylindrical है, ठीक है ना। नेरो एंटीरियरली, अगर एंटीरियरली देखें ये थोड़ा सा नेरो है और वाइट या grey in colour. Males mostly कितने के, eight to eleven M M in length और फीमेल जो है वो ten to thirteen M M होता है इसका लेंथ में, ठीक है ना। बकल केविटी मेनली क्या होता है, ओवल होता है। और जो कैप्सूल है, बकल कैप्सूल, वो किसके बने होते हैं, आर्टिकुलेटेड ग्रोथ पोर्शन के। इसमें जो एक्सक्रिएटिव पोर होता है मिड वेंट्रल होता है, ठीक है ना। मिड वेंट्रल आपको वेंट्रल साइड पे at the middle portion of the body पे मिलेंगे, ठीक है ना, just behind the nerve ring, ठीक, just behind the nerve ring. अगर आप इमेज देखें, ये जो राइट साइड में है that is female और जो लेफ़्ट साइड में है that is mail, ठीक है ना। तो आप माउथ पार्ट्स देख सकते हो एंटीरियरली और एक्सक्रीटिव पोर आप ऊपर ही देखें। एक्सक्रीटिव पोर की अगर बात करते हैं, ये कहाँ पे वेंट्रल साइड पे है, just behind the nerve ring. यहाँ पे आप नर्व रिंग भी देख सकते हैं, उसी के पीछे ही क्या है एक्सक्रीटिव पोर प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। These are the oesophagus, फिर उसके बाद क्या है सर्विकल ग्लैंड और सेफेलिक ग्लैंड बहुत, ये यहाँ पे आप इसके मिडगट को भी देख सकते हो, ठीक, जेनिटल ओपनिंग्स एंड जो कॉपुलेटरी बुर्सा है वो पोस्टीरियर एंड पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक। सो मेल में क्या प्रेजेंट होता है, male is provided with campanulate bursa which is broader than long and supported by fleshy ridges, ठीक है ना। ये यहाँ पे कॉपुलेटरी बुर्सा है, ये, ये मेल में आप देख सकते हो, ठीक है ना। वाइल ठीक, तो vulva of the female is behind the middle of the body, ठीक। मिडिल ऑफ the vulva जो कहाँ पे प्रेजेंट होता है वो मिडिल में होता है एंड टेल जो होता है वो mainly tipped by a minute spine, और टेल में क्या होगा एक माइन्यूट स्पाइन स्पाइन आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है ना, पोस्टीरियर पोर्शन पे। uh, जो फर्टिलाइजेशन है that is internal and occurs in the intestine of the host, ठीक। जो फर्टिलाइज्ड एग्स है वो कहाँ पे, it gets passed out in the faeces and after some time some time develop into the infective stage. जो फर्टिलाइज्ड एग है वो फीकल मैटर के साथ पास आउट होने के बाद वो किसमें डेवलप होते हैं, इन्फेक्टिव स्टेज में डेवलप हो जाते हैं, ठीक है ना। और जो इसकी इन्फेक्शन की अगर बात करें तो ये कैसे इन्फेक्ट करते हैं, ये पेनेट्रेट कर जाते हैं किसमें, स्किन ऑफ the host में, ठीक है ना। स्किन से ये पेनेट्रेट कर जा कर जाते हैं by the infective larval stage के थ्रू। जो इसका इन्फेक्टिव लार्वल स्टेज है ये स्किन के थ्रू पेनेट्रेट होके इन्फेक्शन कॉज कराते हैं, ठीक है ना। और ये क्या करते हैं, it causes severe injury to the intestine and other part of the host collectively referred to as ancylostomiasis, ठीक है ना। ये होस्ट में एंटर कर जाते हैं थ्रू स्किन, उसके बाद इंटेस्टाइन को ये इंजर कर जाते हैं और इंटेस्टाइन को ही नहीं बल्कि अदर पार्ट्स को, और आ, जो ये डिजीज़ काज करवाते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, एनसाइक्लोस्टोमिएसिस। और इसकी हैबिट और हैबिटेट की बात करें तो ये आ, हमें एंडो पैरासाइट के तौर पे मिल जाता है, कहाँ पे, in the intestine of a man. और अगर हैबिटेट की बात करें that is ये क्या है, एंडेमिक है कहाँ पे, western Europe, tropical and sub tropical Asia, Africa में, और various Pacific islands and South America, ठीक है ना। So this was all about जो आपके फर्स्ट सब यूनिट है जिसमें आपको कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिजम्स पढ़ने थे। तो इसमें हमने चार से पांच ऑर्गेनिजम्स हमने कंप्लीट किए हैं। कुछ प्रोटोजोन्स थे, कुछ प्लेटी हेलमिन्थ्स थे, which were beneficial as well as harmful, which were beneficial as well as harmful to the mankind, जो हमारी इकोनॉमी को इफेक्ट करती थी, जो मेनली आपके रिलेटेड किससे हैं, इकोनॉमिक जोलॉजी से हैं। So this was all about today's class. Thank you, thank you very much.